चैप्टर वन, प्रारंभिक मानव। प्रारंभिक मानव को ह्यूमिनेंट कहा जाता था क्योंकि वे गुफाओं में कुशल थे। वे केवमैन कहलाते थे। वे शिकारी समूह थे। वे फल, नट और जामुन इकट्ठा करते हैं। वे छोटे जानवरों का भी शिकार करते और खाते हैं। वे जानवरों की खाल और पेड़ों की छाल से कपड़े बनाते थे। प्रारंभिक मानव ने अपने समय के दौरान बेहतर जीवन के लिए सुंदर गुफा चित्र बनाए। वे प्राकृतिक रंग का उपयोग करते हैं। उन्होंने दो पत्थरों को चमकाने के समय पर आग की खोज की। वे आग का इस्तेमाल करते हैं खुद को गर्म रखने के लिए और मांस पकाते हैं। स्टोन एज में पहला उपकरण पत्थर बनाया गया था। प्रारंभिक मनुष्य टूटे पत्थरों के नुकीले किनारों को सेट करते थे। इस काल को स्टोन एज कहा जाता है। इतिहासकार स्टोन एज को तीन अलग-अलग कालखंडों में विभाजित करते हैं। उपकरण डिजाइन के तरीकों के आधार पर एक पुराने स्टोन एज, दूसरा मध्य स्टोन एज, तीसरा न्यू स्टोन एज।